हालो फ्रेंट्स वेलकम तो डिया स्टेडी पॉइंट्स रिजिनिंग के दूसरे सेजन में आपका स्वागत है आज का पहला कोश्चन समलोग डिसकास करते हैं सिक्स पीपल्स एबी सीडी एफ सिक्स पीपल्स एबी सीडी एफ वेर बन इन थर्टेंट नॉंबर इन दिफरेंट सिटिस अमॉंग भॉपाल्स गुजरात आसाम चैन्ने मुंबई देलही एंड इन दिफरेंट इस कोश्चन में कहा कि छे बेक्ती चे बेक्ती ए बी सीडी ऐ ए फ जी का जन नॉंबर के तीस तारीक को हो रहा है वो चे बेक्ती अलग अलग जगह पे उनका जन्म हो रहा है जिसमें भॉपाल दिया है गुजरात का नाम है आसाम का है चन्नेई का है मुंबई देलही और ये अलग-अलग वर्स में जन्म हो रहा है वो दस सल बाद जनम हो रहा है किसका डी का किसके जिस बेक्ती का जनम भोपाल में हो रहा है ठीक है तो मान लोगे आप यहां पे कि भोपाल वले बेक्ती का जनम यहां पे भोपाल का बेक्ती का जनम हो गया ठीक है भोपाल का जनम अगर X year में हो रहा है तो इसके 10 साल बाद मतलब कि उस बेक्ती का जनम X plus 10 करके हम यहाँ पे D का जनम निकाल सकते हैं यहाँ पे D का जनम निकाल सकता है कि D का किस वर्स में जनम हुआ था फिर इसके बाद क्या बोला है कि F was burned in 1961 F का जनम होता है जो बेक्ती F है इसका जनम जो है 1961 में जनम होता है E was burned in Chennai E का जनम जो है वो Chennai में होता है E बेक्ती जो है इसका जनम जो है वो Chennai में होता है इस बेक्ती का जनम Chennai में होता है और क्या बोला कि E was burned in Chennai and or was four years older to A E का जनम चन्नई में हो रहा है और यह के एता उम्र जो होगा जिससल उस्से चार साल पहले कैसा जनम पोगा चाहिए तॉ माल लोकि एका जनम कि एक इस वर्स में जनम लिया है क्लिर है आगे बढ़िए आगे बोला कि बी वाज बन इन 1965 बी का जो जनम है वह 1965 में हुआ है बी वाज बन इन 1965 वास थर्टीन इस ओल्ड टू ए बी का जनम 1965 में हुआ है और यह जनब बढ़ा है तो अब हमारा यहां पर A का एज निकल जाएगा आज का जनम जहां पर दिया है उर्लड़ी दिया है कि B का जनम जो है 1965 में हुआ है तो इसमें किसका जनम हो गया एक जनम होगे जब हमको एक जनम जनकारी मिल गया कि एक जनम 1970 में हुआ है तो according to previous statement कहा था कि ए जो है न वह चार साल बड़ा है एसे तो हम एक के उम्र में से माइनस 4 करेंगे तो हमारा भी एक उम्र निकल जाएगा एक जनम निकल जाएगा सौरी तो एक जनम 1970 में हुआ है तो एक के लिए क्या करेंगे जी 1978 माइनस 4 कर देंगे तो 1974 में किसका जनम निकले का जी एक मतलब कि एक जनम होगा वह 1974 में होगा यह हमें गड़ना निकल गई सब्सक्राइब एक जनम होगा जी एक जनम होगा अब बोले कि यॉंगेस्ट परसंस वाजब इन 1983 जो सबसे नौजबान मैं उसका जनम 1983 में होगा था कहां पर हुआ जी 1987 में मुंबए में हुआ है यहां क्या रहे लिए क्या यॉंगेस्ट परसंस वाजब इन 1983 इन मुंबए जो सबसे नोजबान इन छे दोंती में जब सबसे नौजबान ब्きटीहें उसका जनμ 1983 में मुंबई में हुआ है यह बात भी क्लिए होगी अब बोला कि एक लिस्ट वन परसंस वास बर्न बिट्विन सी एंड बी सी और बी के बीच में कम से कम एक बिक्ति के जनम हुआ है ज्यादा से कितने बिक्ति जनम उतना हमको मतनी है कितना होगा वो दिखना निकालेंगे ल करने जाते हैं पहला केसलिले यहां पर हमने केसले के जनम इस लाइन को पकडाया पहले इसको पकड़ते हैं हम क्योंकि एक जनम दिया उण हूए Sun cotton ure RVT दिया हुआ है तो सच्छे कर जनम यहां पर हो गया तो इसका जनम वहfen summer हो गया पिर इसके बात क्या थ जह है बी का जनम क क्या है जे 1965 में हुआ यहाँ पर हम बी को बेठाते है और बी का जो जनम है वो 1965 में हो गया यह बात भी हो गई है फरी इसके बात क्या बोला है कि वहा बेक्ति जिसका इस लाइन पर समगेगा जिस बिक्ति का जनम भोपाल में हुआ है उसके 10 साल बाद D का जनम हो रहा है जिस बिक्ति का जनम भोपाल में हुआ है उसके 10 साल बाद D का जनम हो रहा है तो एक पॉसिबिलिटी हमारे पास वहां थी एक दूसरी पॉसिबिलिटी हम लेके चल सकते हैं यहां पे दूसरा पॉ और कि अगर हमारा भी एफ को भुपाल मानते हो खुआ इस केस में भुपाल मांते हो कि एफ को जनम भुपाल में हुआ है इसके दस सल बाद डी का जनम इस स्थित्मिंट के तहद हमारे इस लाइन के लिए डी के जनम हो जाएगा वह कितना निकलेगा जी 1971 दस साल बाद यह कनफर्म हो गया है ठीक है कि चलिए ठीक है तो 1971 निकला तो अब हमारे पास देखिए एक जनम उनीज सो एक जनम 1978 में हुआ है एक जनम 1974 में हुआ है यहां पर हो गया तो डी जो है इन दोनों से पहले आ हो गया तो दी यहां पर आ गया और इसका जनम 1971 हो गया है अब यहां पर इसके नीचे में हमारे पास क्या आज़ाएगा जी आज़ागा एक ही और में और वह और जो सबसे यंकिस्ट परसand है ना उसका जनम naknost Innovation में हुआ है और आब आएं ऊडर कि बात करते हैं में का लिए सब्सक्राइब है कि जिस वेक्टी मेंपरी यह को बिक्ति का जनम में नी progression में वह से है यह बिलसा कgle साई यह वह निकला था कहां से जी गुजरात से निकला था तो एक जो जनम है वो गुजरात से है एक जो जनम हो गया वो गुजरात से हो गया है ये बात का भी कन्फर्म हो गया है ठीक हमारा एफ इस स्टेटमेंट में पहली पॉसिविलिटी में एफ का जनम भोपाल से हो गया ये बात भी सिटी बचा है वो देल ही बचा है ये बात है देल ही बचा और एक हमारे पास सिटी बचा है अभी चिन्नाई बचा है ठीक है और एक बात ये भी बोला है कि ये कहां से है चिन्नाई से है इ चिननई से है शेन नहीं का अब हमारे पास क्या बचकर पास यह रहा हैחנו तो डी के जनम देलही में नहीं हुआ है हमारे पास दो ही स्टेट बच्चे हैं वह आसाम और देलही तो डी आ देलही से नहीं हो तक किस स्टेट से होगा जी आसाम से होगा टीकए डीकिवासमस हो गया था अब हमारे पास एक स्टेट बचा और वह बीडिया ग् tenía देली से हो गया है एक यह मैं यह यह पिए हमारे सारे इक्टिका कहीं नीकल गया है उनका अपक मैं। सी है तो सी जो है ना मुंबई में जनम लेगा 1983 में यह पॉसिलिटी पे हमारे सारे बेक्तियों के एरिंग ऑफ बर्थ और प्लेस निकल गया अब आते इस पॉसिलिटी के बात करते हैं मालों कि 1901 में एफ का जनम हुआ है बी का जनम 1965 में हुआ है ठीक है अब इसके बाद अग कि ऑलड़ी बोला है कि जिस बेक्ति का जनम 1983 में हो रहा है उसका बर्थ प्लेस क्या जी 1983 मुंबई है हो गया फिर इसके बाद हम यहाँ पे आपका एक प्लेस और अब इसके बाद क्या हम कर सकते हैं कि हमारे पास दिया था कि E का जनम 1974 में हुआ है यह बात भी कहा है तो E का जनम 1974 में हुआ है फिर बोला कि A का जनम 1974 में हुआ है तो E और E E पहले होगा A के तुल्ला में ग्योंकि E के जनम 1974 में हुआ है और A के जनम कहा हुआ जी 1978 में हुआ है ये बाद भी कनफर्म हो गई अब यहाँ पे एक बात देखिएगा हमारे पास यहाँ पे गौर करने वाली बात है कि एक लाइन बोला था कि जो बेक्ती का जनम भोपाल में होगा उसके 10 साल बाद D का जनम होगा अगर मैंने एक पॉसलिटी में रखके चला है कि D का जनम 1983 में हुआ है और B हमारा भोपाल नहीं होगा तो मतलब कि एक जो बेक्ती भोपाल से आएगा ठीके वो भोपाल से आगा अब कब आएगा 1973 में तिके तबने इसके 10 सल बाद हमारा आपका क्या एगा जी 1983 आएगा ये बात कन्फरम है बी हमारा भोपाल से नहीं है एफ का हमारा एरिंग निकल गया है तो बचा क्या एक बेक्ती जो बचा है वो कौन है जी वो C बचा हुआ है मतलब कि according to this statement अब कह सकते हैं कि C का जनम जो है न वो 1973 में होगा C का जो जनम होगा वो कब होगा जी 1973 में होगा 1973 का मतलब कि यहाँ पे हमारा 1973 आ सकता है यहाँ पे C होगा लेकिन एक लाइन और देखे यहाँ पे यहाँ पे यह लाइन बोला है कि at least one person was born between C and B C और B के बीचे में कम से कम एक बेक्ती का जनम हुआ है लेकिन इस possibility में आपके C और B के बीचे में कोई भी बेक्ती नहीं आ रहा है तो according to this statement यह हमारी possibility जो है न वो wrong हो गई हमारा जो final conclusion निकला यह possibility पहला जो रखा हुआ था यह निकल गया कि F का जनम भोपाल में हुआ है 1961 में B का जनम देलही में हुआ है 1965 में D का जनम आसाम में हुआ है 1971 में E का जनम चिन्नई में हुआ है 1974 में A का जनम गुजरात में हुआ है 1978 में और C का जनम मुंबई में हुआ है 1983 में इस puzzles का ये हमारा answer रहा अब हम आगे बढ़ते हैं इन पे questions जो दिया हुआ है पांच questions उसको solve करने की कोसिस करते हैं देखिए ध्यान दीजिए जो हमारा पिछले previous slide में निकला था ये हमारे पास यहां पर लिखा हुआ है ठीके पहला कोशन क्या बोला है पहला कि इन विच इस डी वाज बर्ण इन विच इस डी वाज बर्ण डी का जनम किस साल हुआ था तो डी का जनम कब हुआ ह जी 1971 में option number C दूसरा कोशन बोला कि who was burned just after A A के बाद किसका जनम हुआ है तो A के बाद किसका जनम हुआ है जी C का ठीके तो यहां पर option number हमारा वाँ C हो गया what is the difference in the age of E or C E or C के बीच में age का difference कितना है तो अब देखिए यहां पर कि E का जो age है वो कितना है जी 1974 का है ठीके अ हमारे पास C का age जो है वो कितना जी 1983 का है तो 1974 से 83 आएंगे तो 9 साल का difference होगा ठीक है option number पुना हमारे पास क्या है जी C question number 3 का who amongst the following is odd from the rest बाकी सब में कौन odd है तो बाकी सब में odd हमारे पास देखिए क्या है जी A बाकी सब में हमारे पास odd क्या है जी A है हाँ देखिए तो questions number यहां पर इसमें बोला था क्यों who amongst the following is odd from the rest मतलब कि option number C होगा क्यों होगा कि हमारे पास देखिए option number पर जो A दिया हुआ है C, C का जो जनम हो रहा है वो odd year में हो रहा है 1983 में F का जनम हो रहा है वो भी हमारा उनीस सो गतर odd year में हो रहा है लेकिन A जो options number C है उसका जनम 1970 में हो रहा है जो सम में even में है ठीक है आगे बोला question number 5 in which years was the persons from Aasam burn Aasam का जो बेक्ती है वो किस साल में जनम ले रहा है तो Aasam हमारा D से है और D का जनम का बोला जी 1971 में हो रहा है तो option number C यह questions का solution रहा अब हम आगे बढ़ते हैं आगले puzzles पे Certain number of peoples were sitting in a row facing north इस question में दिया कि कुछ निश्चित बेक्ती हैं बताया नहीं कितने बेक्ती हैं लेकिन कुछ बेक्ती हैं जो एक row में बैठे हुए हैं और इनका facing कहा है नौर्थ की और है He who was to the right of T was seated at six positions from the left end कोशन में क्या बोला है कि he who was to the right of T जहां भी T बैठेगा इसके right में कौन बैठेगा जी भी बैठेगा और was seated at six positions from the end मतलब किसी पंक्ती के किसी भी एक अंतिम छोड़ से वह छठे अस्तान पर है कौन भी six positions from any other end वह इंड क्लिरफाई नहीं किया है कि वह इंड क्या होगा राइट इंड होगा या लिफ्ट इंड होगा हमारे पास एक अभी possibility बन सकते हैं कि एक इंड से हम T को रख सकते हैं ले नहीं हो सकते हैं यह बात भी clarify कर दिया आगे बोला कि क्यूँ वास्टु दा इमिडियेट लेफ्ट पी अब जहां भी बैठेगा उसके इमिडियेट लिफ्ट में कौन होगा जी क्यूं होगा मालों कि जहां भी बैठेगा तो फेसिंग तो नौर्थी होगा जी इसके एड़ जेंश्टु एस एड़ जेंश्टु एस का मतलब कि जहां भी एस बैठेगा उसके आस्परोस में यू नहीं बैठेगा और यू पंक्ति के एक अंतीम छोगर पे बैठा हुआ है आगे क्ला इस लाइन में क्या बोला है कि नंबर आफ पीपुल्स स्टु दे राइट आगर चार बैठ ती होगे अगर आर के लिफ्ट में तीन बैठी है तो आर के राइट में च्छे बैठी होंगे यह कोष्ंन में कहा है तो पहले इस दी आप पकण लेते हैं है मालो की R बैठा हुआ है एक केसा हमारे पास पहला ये ले लो R बैठा हुआ है इसके lift में पहले हम लेते हैं तीन बेखती को मालो की ये पहला बैठा है दूसरा यहाँ पे तीसरा यहाँ बैठा है यहाँ पे R बैठा है इसके right में 6 हो गया तो एक दो तीन चार पांच और ये 6 हो गया ये हमारे पास एक सीटिंग हो गया दूसरा केस हम लेते हैं यहाँ पे सेकेंड केस जो लेते हैं अब मालो की R के left में 4 बैठा हुआ है एक दो तीन चार ठीके यहाँ पे अब कौन बैठा गया आर बैठा गया तो R के अब right में कितने बैठा हो जाएंगा जी आठ बैठा हो गया तो एक दो तीन चार पांच छे साथ और ये आठ बैठा हो गया ठीके आगे बढ़ते हैं आगे बोला कि there were eight people sitting between T and S T और S के बीच में 8 बेक्ति हैं तो एक बैक्ति दो के दो कि चार पांच बैक्ति उसके राइट त्री से बेठा हो पूर्जी पूरे 8 बैक्ति हैं फिर क्या बोला कि no three peoples were sitting together इस line को याद रखे लिए कोई भी तीन बेक्ती जो है न एक साथ नहीं बैठ सकता है मतलब कि P, Q और और आर इस प्रकार का अगर अरेजमिंट आता है तो हमारा गलत होगा तीन बेक्ती एक साथ भी बैठ सकते हैं दो बेक्ती बैठ सकते हैं ये confirm है इस केस में मालों कि T यहां बैठा है एक बार मैं कॉर्णर बैठा तो T यहां पर बैठा हुआ है इस केस में T यहां बैठा है टीके जब T यहां बैठा थे इसके राइट में तो अब राइट में तो हम भी किलो कि जाएंगे लेकिन एक इंट से छटा स्थान, तो पहला स्थान, दूसरा स्थान, तीसरा स्थान, चौता स्थान, पांचबा स्थान और यह चटा स्थान के immediate lift में Q है तो P के immediate lift में Q है और इस line को याद रखे जब कि बोला है कि कोई भी तीन people जो है ना एक साथ नहीं बैठा है तो अब देखो यहां पे Q नहीं बैठेगा क्यों नहीं बैठेगा क्यों नहीं बैठेगा क्यों यहां बैठा तो यहां पर P बैठेगा क्यों अगर यहा हमारा अरेज्मेंट गलत हो गया क्यों गलत हुआ क्यों कि तीन बेक्ती एक साथ बैठे कंडिशन को फुल्पिल नहीं कर बाएगा यही कंडिशन अभी यहां यहां पर हो बाएगा अगर यहां पर क्यूं बैठता है तो क्यूं और पी तो बैठ गया पी के से ज्यादा नहीं हो सकते हैं तो अब अगर मैंने दो सीट को और लिया तो देखो तो कुला लाइन कितना हो गए तीन सीट यहां पर गये चार पांच छे और एक किने किसी पंग्ती के अंतीन छोर पर बैठा है यू जो है ना किसी पंग्ती के अंतीन छोर बैठा यह पोड़ तो यह पूरा का पूरा जो अरीजमेंट है न यह पूरा का पूरा अरीजमेंट रॉंग हो गया अब हमाते सेकेंड पॉशिबिलटी पर सेकेंड पॉशिबिलिटी पर आगात आते हैं तो मौन लोग कि मैंने टी को यहां पैठा दिया just imagine की टी में आथ क्या ठ्क है तिक दी यहां पर चाहां प भी है तो वापस हम आते हैं यह हमारा कंडिशन पूरा एक्जिस्ट कर गया फिर बोला कि टी और एस के बीचे में आट बेखती है अब यहां बैठा तो एक बेखती दो बेखती तीन बेखती चार बेखती पांच छे साथ और आठ यहां पर कौन बैठ गया जी एस बैठ गया हुआ टिके यहां पर एस हो गया है अब आगे बोला कि पी और क्यू आइस पीड उन इंड इंड शोर पे भी सकते हैं तो यहां पे हमारा य नहीं होगा और यहां पीड यह Möglich को हमारे पास बठाने के लिए इस इंडवे भी है या आगे भी बढ़ सकते हैं हम ठीके फिलहाल अभी देखो कि पी के immediate left में Q है और ये दोनों साथ में बैठे हैं तीन बेकती एक साथ नहीं करेगा तो अब हम कहां बैठा सकते एक बार आप एक काम करो Q को यहां बैठाओ Q यहां बैठा तो P यहां बैठ जाएगा क्योंकि P के immediate left में Q है तो अब देखो कि Q और P ये दोनों साथ साथ है लेकिन इनकी अगल और बगल में कोई भी बैठी नहीं बैठा है यह conditions हो गया चलो यह बात भी हो गई अब हमारे पास 1 बचाए U किसी एक अंतिम शोर पर बैठा है तो फिलहाल U को अब यहां पर U यहां बैठ जाएगा क्यों क्योंकि A के आसपरोस में नहीं है 15 से जादा बिक्ती नहीं होंगे तो आप एक बाइच चेक करो कि क्या पंदरह से ज़्याद अबिक्ति नहीं है क्या एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारह बारह तेरह एक कंडिशन और दिया हुआ था क्या दिया हुआ था देखिए यहां पर जी रहा है कि क्यूं जो है क्यूं बिक्तखिया रॉइट प्राइट है और देखिए पनाच हमारा यहां देखिए पी हो जाएगा ठीक है यह हमारा final conclusions रहा अब हम आते हैं इसके इस पर जो questions है उसको हम लोग solve करने के कोशिच करते हैं आगे बढ़ते हैं कि यह रहा हमारा final conclusions जो आपने अभी देखा solve किया था अब आते हैं इस पर question question number 6 solve करते हैं वोला कि how many people who are sitting in row रो में कुल कितने बेखती हैं तो कुल कितने बेखती हैं जी एक बेखती दो बेखती तीन बेखती चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा कितने बेखती जी तेरा बेखती हो गया है who amongst the following was seated right of S S के right में कौन बैठा हुआ है S के right में बहुत सारे बैखती है हम बता नहीं सकते कितने बैखती है तो none of these options में only one है नहीं जी second और third ये तो भी नहीं है third और first ये भी नहीं है तो आगया जा all all three अब ये बताओ कि हमारे पास P दिया है V दिया है और U दिया है यह सारे के सारे बेक्ति बैठे हुए है ठीक है जी केवल हम कहेंगे केवल P ही बैठा है U के राइट में तो U के राइट में कोई बैठा है जी सॉरी U के राइट में कोई बैठा है नहीं तो कोई बैठा है नहीं तो क्या होगा जी None of these How many people were seated Between U and R U or R के बीच में कितने बेक्ती है U or R के बीच में 1 बेक्ती, 2 बेक्ती और 3 बेक्ती U or R के बीच में 3 बेक्ती है आप लोग को एक बात और कहना चाहेंगे कि आप लोग कोशिस कीजिएगा कि अभी जो कोशन्स आप लोगों ने 6 से 8 तक को solve किया है Uncertain based जादा से जादा आप लोग इस कोशन्स को solve कीजिएगा आपने solution देखा आपके पास questions है आप कोशिस कीजिएगा कि वीडियो देखने के बाद आप इस questions को self solve करें क्योंकि इस type of questions exams में बहुत जादा number of chances है कि इस type of questions अब पूछने की संभावना है क्योंकि यहाँ पे उससे बहुत सारे questions निकलेंगे और मैं कोशिस करूँगा कि इस पे और भी कुछ नए-नए questions आप लोग को दूँ और आने वाले next videos में कभी मैं यहाँ पे तो अभी आपने questions देखा linear based लेकिन आने वाले हम कोशिस करेंगे हमारी team कोशिस करेगी कि हम circle based पे uncertain based questions को arrange करेगे कि अभी तक यह questions आप लोगों ने कहीं देखा नहीं होगा और यह first time होगा जो हमारी teams हमारी DR study points इस type of questions को launch करेगी ठीके तो बने रही है जूड़े रही है DR study points के साथ आपको बहतर से बहतर चीज़े आपको यहां पर प्राप्त होंगी अब बढ़ते हम लोग अगले questions पे यह रहा अगला questions new pattern coding decoding है अरे वाँ अब आते हैं इस question तो solve करने कोशिस करते हैं सबसे पहले जब भी आप ऐसा questions देखें तो आप symbol को पहले पकड़िएगा symbol को उसके बाद आप कोशिस कीजिएगा visit को या letter को पकड़ने की ठीक है तो यहां पे letter है और visit भी है अब देखें symbol के बारे में थोड़ी से हम चर्चक करेंगी जिनको जानकारी ना हो अगर ऐसा questions आए questions में coding में दो symbol होता है मैं थोड़ी सी आपको यहां से थोड़ी से बाहा लेकर आता हूँ अगर questions में इस प्रकार का questions जो new pattern questions अभी आप देख रहे हैं हमारे screen पे यहां इस checkbook अगर questions आपको दिखाई पड़ती है मिलती है तो आप अगर questions में एक clue symbol को पकड़ने का मैं छोड़ रहा हूँ बताना चाह रहा हूँ कि symbol अगर दो होता है अगर coding में दो symbol का use हो doesn't matter symbol क्या use किया वो बता नहीं सकते है क्या वो दो symbol ले सकता है लेकिन मान लो कि अगर उसने एक symbol ले लिया at the rate और दूसरा symbol ले लिया हैस्टेग अगर ऐसा कुछ कोई भी दो symbol रखके अगर coding करता है इस टाप के new pattern questions बनाता है तो ध्यान दीजेगा वहाँ पे odd event odd event या वावेल बेस logic को implement कर सकता है मतलब कि odd event क्या हो सकते है total number of letter odd or even में किसी का मालों की odd है तो उसके लिए add the rate यूज कर दिया अगर किसी के लिए event तो उसके लिए hashtag यूज कर दिया यह कर सकता है भावेल में भी क्या कर सकता है वो odd और even के concept को apply कर सकता है अब सुझे कि odd event कैसे कर सकता है अफकोस करेगा एक ऐसा वड़ देगा जिसमें मालों की दो भावेल है तो वो even किसी के बाद तीन भावेल है तो वो odd में आ गया तो वो दो symbol है तो odd event को पहले चेकीज़ए कि क्या वहाँ पे odd even लग रहा है या भावेल पे base हो सकता है लेकिन यहाँ पे multiple symbol है जब multiple symbol हो तो क्या करेंगे तो जब multiple symbol होते हैं मालों कि 3 से जादा 4, 5, 6, 7 type के symbol होंगे जैसे कि इसमें है आप देखो कि symbol में तो इसमें दिया हुआ है कि एक symbol हम पहले find करते हैं percentage है उसके बाद क्या जी ये symbol है फिर हमारे पास add the rate है फिर हमारे पास क्या है oh आब क्या एक ओर नि कल गया percentage हो गया है अब पर अरो ही गया dollar हो गया है हेस्टक हो गया exclenty हो गया तो कुल कितने सिम्बोलद लें एक दो तीन चार पांच छे साथ और यह आठ सिंबॉल है जब भी अगर मोर देन थ्री सिंबॉल्स फॉर सिंबॉल्स फाइफ सिंबॉल्स आते हैं तो पहले कोशिस किजिएगा कि फस्ट लेटर ओफ वर्ड नोट के लिए ध्यान से अगर आपको दिकत हो रही है तो आप जब भी मोर देन सिंबॉल हो तो पहला ट्राइ किजिए गए वर्ड पिहले लेटर लेटर चेक करें य क्या वह पहले लेटर के जिसका लास्ट लिटर आ गया तो दोनों के तो कॉमन भाई निकलेगा ना सिम्बोल निकलेगा तो इस चीज़ को याद रखेगा और भी बहुत सची होंगी ठीक है कभी हम इस पेसल इस पे एक वीडियो बना करके आपको पोस्ट कर दें कि सिम्बोल कैसे जनकारी मिलेगी ले ख गया है यह कोडिंग दिया होए है लार्जेस्ट पोस्ट इनिश्यल्स को लिखा गया है यह आं लिखा गया ऑल्लण को आटू लेटर कोटहस्वामिड अब यहाँ समझो एक कास पर मोस्तली यहां पर है मोस्तली अब मेड यहां पर है तो दो वाड़ मेंसी Щो्तित आपना सबसे पहले को सिखो कि कि से पकरे तो हमारे पास पकरने क्लिक्याल कर पर खोरे कि सिंबॉल कोर्मिंधर मोड्य आजाय ह। यहां कोंड डूरै स्मिन इसे बाते दो एक्सक्लेमेटरी है अब जब दो एक्सक्लेमेटरी है एक लाइन पकड़ो कि ऐसा क्या क्या चीज किया है इस लाइन में सेकेंड वाले संटेंज में क्या ऐसा चीज है कि दो एक्सक्लेमेटरी सिंबोल उसकिया है तो है इन है और आयरलेंड है तो दो ऐसे वर् ने क्या किए होगा कि दिये गिए सब्सक्राइब और पहला यहां पर आई है तो足 कि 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 six के निए problem कि क्या कोड किका है exclamation हो सकता ही उसकिया मैं ठीक है तो हम एक कॉट कि पहले वाले संप्सक्राइब और दूसरी संटेंज में हमारे पास क्या है आप इसमें क्या कॉममनहें, कॉमा लिखा बूर्ट, और और कहीं पर है नहीं है और कहीं भी म से संबंदी कोई वर्ड है नहीं है तो हमारे पास अब हमको होसला बढ़ गया कि सही हो सकता है अब पर कहीं ने चीज एक दम है लेक्चर है लेंडिंग है टिके जी है मिला मिला तो हमारे पास यह कॉमन हो गया अब यहां पर लार्जेश्ट है तो तीन एल से संबंदित लेक्चर टिके जी लेक्चर लेंडिंग और लार्जेश्ट तो तीन हमारे पास तीन जगा हमारे पास क्या मेरे जी हैस्ट सकता है क्या confirm है कि दिएगे वर्ड का पहला लेटर बेस माना है सिंबोल के लिए पहले लेटर के लिए सिंबोल यूज किया ठीक है हमको एक वर्ड निकाल किस वर्ड को जिसके बार में का confirm code पता चल गया है जैसे कि अब आप देखोगे तो इस लाइन में लार्जेश्ट पोस्ट इनिशियल तो तीनों जो वर्ड है अलग अलग लेटर के हैं एक एल से है एक पी से है और एक आई से है तो हमको पता है कि आई के लिए एक्सक्लेमेटरी यूज हुआ है तो इनिश इनिशियल ठीके इसका कोड क्या दिया जी नाइन एक्सक्लेमेटरी और क्या दिया जी यह हो गया नाइन एक्सक्लेमेटरी यूज तो सिंबोल के लिए क्या कह सकते हैं हम सिंबोल के लिए यहां पर लिख सकते हैं आप क्या लिख सकते हैं सिंबोल के लिए जी कि फर्स्ट of word symbol के लिए हम लिख सकते हैं कि first letter of word टीके जी first letter of word ये मान सकते हैं ये दिया हुआ है of word first letter of word symbol में क्या किया कि पहले letter पहला लेटर किसका जी दिएगे सब्द का ठीके तो हो गया आई जो है ना किसके लिए एक्सक्लेमेटरी हमारा यहां पर है एक्सक्लेमेटरी जो कोड यूज हुआ है वह आई के लिए यूज हुआ है ठीके मोश्टली एम है तो क्या निकला है हमारे पास एड़ेट किसके निकला जी एम के लिए निकला है ठीके इसी प्रकास से बाकी सिंबोल का निकल गया अब देखला ध्यान से कि परसंटेज के लिए कौन सा कोड यूज़ वा जी परसंटेज के लिए क्या है जी तो परसंटेज के say book है किसके युजवा है ल के लिए हुआ है डॉलर का उसके लिए हुआ है डॉलर का उसक्तय तो हो कह किलिए है है हमारे पास लगवा लगवा सब के निकल गये है तो श्वासाल एक सभी समय खेंग दिजीट के निंवा है तो इसके लिए पहले करना है तो उसके लिए पहला करो कि टोटल नमबर फिल्टर पहले फाइंड करो कि वर्ड में कितने लेटर हैं तो इस में आओ मोस्टली मोस्टली में 3 और 3 6 मोस्टली में कूलेटर कितने हैं जी 6 है सेव कितने हैं तीन दो पांच सेव में कितने हैं पांच है हाई ली में 3 और 3 छे लेक्शर 3 तीन 6 और 1 2 3 4 5 6 7 8 9 इसमें कितने जी 9 लेटर हैं चलेखले हैं अब आया हमारे पास 6 यहां पर आठ 8 8 7 एक यहां पर 12 नी होगा यह बाइडीफिल टाइपिंग हो गया है गलती से यहां पर 11 होगा है इसको जो आप लिए बारा नि te लिए आठ पांच में पलस्टू करेंगे तो कितना लिए लगा जी आठ तो हम कैसे सकते हैं डीजिट में क्या कि टोटल नंबर ओफ लेटर कि टोटल कि नंबर ओफ लेटर कि टोटल नंबर ओफ लेटर आफ वर्ड ओफ आउंड वर्ड पलस टू मतला कि एवड के जितने भी सारे नंबर साव लेटर है ना उन में जो निकाल करके और उसमें क्या करना जी प्लस टू कर देना यह हमारा डीजिट निकल जाएगा यह हो गया अब बात करते लेटर का तो लेटर में क्या वह सकता है first letter reverse कर सकता है last letter reverse कर सकता है या first जो letter है उसको उठा करके अपना code ले सकता है या what का जो last letter है उसके last letter को उठा करके code कर सकता है ये बहुत सारे process है मैं पुना बोलना चाह रहा हूँ कि कभी समय मिलेगा तो हम separately cable coding के new pattern पे symbol कैसे find करेंगे letter कैसे find करेंगे digit कैसे find करेंगे इस चीज़ के basic को पकड़ने के लिए मैं एक video आप लोग को post कर दूँगा तब तक अभी आप process कीज़े जो मैंने बात बोली जो बात मैंने समझाया अभी कुछ देरों में पहले जब से मैं discuss कर रहा हूँ अगर ना आपको समाझ में आया या आप बातों को थ्वासा भूल गए तो आप इस video को दोबारा replay करके आप उस चीज़ को सुन सकते हैं note कर सकते हैं आते हैं letter के लिए letter में हमारे पास इस coding में क्या किया है कि दिये गे word का last letter code के रूप में represent किया है ऐसे इनिशन निकाल थे ना हम लोग इनिशन लिकाल थे ना last letter क्या आजी एल है एल क्या है हमारे पास code क्रूप में total number of letter कितना आजी 7 है 7 है तो इसमें total number of letter 7 plus 2 कर दिये कितना आजी 9 आ गया तो हमारा pattern जनकारी मिल गई symbol first letter base है डिज़ नंबर जो है डिज़ जो है total number of letter plus 2 है और जो letter है वो last letter of word है तो letter के लिए क्या हो सकता है letter क्या हो सकता है जी last last letter of word तो यह letter के लिए है last letter of word है यह symbol के लिए है first letter of word है और डिज़िट के लिए है total number of letter of a word plus 2 टीके अब आते हैं इस पर अधारित questions को solve करने के कोसिस हम लोग करते है 9 number question number 9 क्या बोला है कि the code for the word यह word का code क्या होगा तो अफकोस पहले total number count करो कितना जी 3, 3, 6, 2, 8 हो गया देखो नमबर B, C और E बचा है ठीके अब लाश्ट लिटर क्या जी इन है अब देखो कि हमारे पास इसके पास लाश्ट लिटर क्या जी पी है तो खतम हो गया हमारे पास N है निकल गया ठीके एक डॉलर एन है यहां तक कर्फर्म ऑप्शन नमबर C हमारे पास होसले की रूप में आ गया अब एक शीच देख लो कि हमारे पास जो है ना पी के लिए कौन सा सिंबल यूज पी क्या सिंबल यूज हुआ है डॉलर हो गया ऑप्शन नमबर C अब गोला कि दा कोड फॉर दवर्ड मैथ मैथ क्लिए क्लिए क्या कोड यूज हुआ है देखिए पहले चकीजिए यहां पर हमारे पास दो ऑप्शन किलिए ए और सी में से बेन से मैंने डिए डिशीट में और C और D में अलग अलग डिफेरेंस है तो पहले पकड़िए डिजिट को क्यों को पता ना आसान है टोटल नमबर अफ यूज प्लस टू कर दिया है तो अब हमको एड करने के बाद प्लस टू करने के बाद यह तो इसका आरा है कौन सा डि क्य помощью क्योंकि इसमें दोनों में इंडरेट और चाहिए थे अम को और हमको अलग चाहए गया अद्रेट और फिड्र しमबोल पर्ण के लिए प्लिए उप्स होला है मतलब कि option number a exclementary नहीं होगा option number b नहीं होगा math के लिए क्या होगा जी 7 at the rate is अब को आते है question number 11 पर क्या बोला कि the code 9 and a does not which of the following किसके लिए नहीं होगा does not doesn't which of the following following अब आगे देखिए पहला options यहां पर 9 है 9 का मतलब क्या जी हमको पता है कि जो digit निकला है total number of letter plus 2 है मतलब कि अगर इसमें minus करें तो ऐसा वड़ पकरी जो 7 letter का है पहला clue मिकला हमारे पास इसमें कितना यह 3 3 6 7 चले ठीक है आगे बड़ी तो होगा नहीं नीदर लेंड तो अलड़ी बड़ा है अब आजा यहां पे 3 और 3 इसमें 6 है ठीक है यहां पे देखो यहां पर कितना यह 3 4 5 6 और 7 इसमें भी है और 3 4 5 6 और 7 इसमें भी है अब आजाओ आगे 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 क्या होता है हमको पकड़ना इस यहां पर टाइपिंग में हमारे डिफल्ट मिस्टेक हो गई है लेकिन इस यहां पर जो इसका कोड निकालना है यह आप्शन नंबर ए और आप्शन नंबर डी दोनों ही वर्ड के लिए वैलिड होगा ठीक है अब बढ़ते हम आगे अगले कोशन पे बोला कि परसेंटे अब यह कोशन से रहा आपका डाटा से बोला कि हाव इस नेवर रिटेर इन कोड लेंगवेज अरे वा कोडिंग का ओल्ड पैटन पर जी बोला कि नेवर का कोड क्या होगा पहला जो दिया है पहला बोला है कि नेवर एवर गो देयर नेवर एवर गो देयर इसका कोड क्या दिया है ना जा नी हो आगला क्या दिया आप देखो इस केवल सिंगल लाइन से हम नेवर का कोड नहीं फाइंड कर सकते तो पहला जो डाटा से पहला जो है ना यह वालिड नहीं होगा सेकेंड हम आते हैं सेकेंड जो दिया हुआ है conclusions उस्पी क्या दिया है कि हमारे जो गो देयर एंड कम बैक एंड कम बैक इसका जो कोड दिया हुआ है मा हो सा नी और डा अब हम सेपरेटली सेकेंड से देखेंगे तो सेकेंड में नेवर के युट है ही नहीं तो सेकेंड भी जो है ये सिंगल हमारे एंसर के लिए सकीसीएंट नहीं है और दोनों और जो है न यह दो ऐसे वरों जो कविशान है जो कि Doona normally जाओ दोनों एक आ सकता है सेपरिट्ली नेवार्ड केलिए हमारे पासकोड इन दोनों से भी सब्सक्राइल तो option number D फिलाल यहां पर option number D रही दिया हुआ लेकि जहां भी आपको answer मिलेगा जब दोनों से आपको answer ना निकले तो आप वहाँ पर answer टिक किजिएगा neither data sufficient first nor second is sufficient तो फिलाल यहां के लिए option number D is a correct answer आगे बढ़ते हैं हम लोग तो second आगे questions को solve करते हैं अब यहां पर जाए यह question number 14 question number 14 में क्या बोला है कि 8 friends आठ दोस्त है A B C D E F G are sitting around a circular table facing towards inward आठ दोस्त एक गोला कार मेंज में चारों तरफ बैटे हुए हैं सबका फेस अंदर की तरफ है who was seated third to the right of H H के third right में कौन बैठा है ठीक है चलिए पहला question solve करते हैं पहले पहले रहन से पहला हमां जो सफिसेंट दिया है बोला है कि यह आठ फेसिंग इंसाड है सबका आठ का इंसाड हो गया जी प्लेस ठीक है अब आज आओ पहला बोला कि D who sit immediate right of F D जो F के immediate right है वाज सीटेड to the second left of B मतलब कि B के second left में D बैठा है और D जो है ना F के immediate right में तो मालों कि B यहां बैठ गया ठीक है तो इसके क्लिर है फिर बोला कि E was third to the right of C C के third right में कौन है जी यह हो गया अब देखो हमारे पास A और H के लिए कौन सा प्लेस प्लेस पर या तो A नहीं यहां बैठेगा तो H यहां बैठेगा ठीक है यहां तो H यहां बैठेगा तो यहां पर कौन बैठेगा जी A बैठेगा लेकिन कि दोनों एक दूसरे को opposite test समें face कर रहे हैं यहां पर हो गया एक दूसरे को face कर रहा है चलिए आजबरी क्या इस लाइन को पकड़More सी के तो पहला जो हमारा दिया हुआ है वह एंसर के लिए सफिसियंट नहीं है यह पहला डाटा है अब हम आते हैं सेकंड डाटा को सॉल्ब करने की कोशिस करते हैं क्या बोला है कि जी वाजड़ मना लिये हमने डिक के आगे बढ़े सीटिंग आट मैंने कर दिया अब क्या बोला है कि जी वास फिफ्ट क्म प्रॉस्ट दो राइट अफ एफा तिफा कि फिफ्ट राइट में यहां बैट्डू इस seated opposite to B E जो है न वो B के opposite में है तो B जहां भी बैटेगा वो सामने उसके opposite में कौन बैटेगा जी? E बैटेगा D was third to the left of C C के third left में कौन बैटा जी? D बैटा है ठीक है? यह भी confirm हो गया है अब आप आगे देखिए यहां तो खोगी बाते हैं अब हम इसको arrange करने कोजिस करते हैं तो मान लो कि हमारे पास यहां पे B बैठा और यहां पे E बैठा suppose that कि B यहां बैट गया तो E यहां बैट गया ठीक है जब यह बैट गया तो आगे क्या बोलाजिए कि C के third left में कौन है जी? D है तो C यहां बैठेगा तो third left first second third यहां पे कौन बैठेगा जी? C यहां बैठा तो third left में कौन बैठेगा जी? D यहां बैठेगा लेकिन हमारे पास फिर वाही बात A और H के लिए sufficient place नहीं बचा है clear है जब नहीं बचा तो हम दोनो statement को add करते हैं दोनो statement को add करेंगे तो दोनों instrument को add करने के बाद हमारे पास क्या था जी? कि A और H opposite direction से बैठे हुए है एक दूसरे के साथ यह भी second वाला जो sufficient है data जो है हमारे answer के लिए परियाप्त नहीं है जब हम दोनों को मिलाते हैं दोनों को मिलाएं पहले और दूसरे data को मिला करके अगर हम answer को solve करते हैं तो questions में क्या दिया था? कि B के opposite में कौन है जी? E है तो B यहाँ बैठ गया टिके opposite में कौन है जी? E यहाँ पे हो गया clear है अब क्या बोला कि F के 5th right में G बैठा है अब अगर F यहाँ बैठा है F यहाँ बैठता है A और H एक दूसरे के B परीट में है A और H एक दूसरे के B परीट में है तो place finding हो पा रहा है अब हमारे पास यहाँ पर बचिया C तो यह हमारा दोनों sufficient को दोनों रटाओं को मिलाने के बाद भी हमारा H का जो place है न वो confirm नहीं हो पा रही है तो हम कह सकते हैं कि neither first neither second sufficient for this answer option number D is a correct answer आज का आखरी questions को solve करते हैं अब यह आखरी सवाल को solve करते हैं क्या बोला है 8 people P Q R S T U V W We are sitting in two linear rows यह 8 बेक तीश चार दो समणांतर रो में चार-चार के परसर में बैठे हुए हैं facing to each other सबका facing का आए एक दूसरे के आम एंसामने है people in row first जो पहले रों में बैठे हुए है उनका facing का आए जी North की और है और जो row 2 में बैठे हुए है उनका facing का आए जी South की और है टिके चलो यह row first हो गया और यह row क्या हो गया जी second हो गया अब बोला कि Q was sitting in row first Q जो है ना वो row first में बैठा हुआ है and second to the left of B मालनों कि भी यहां बैठा है इसका second left में कौन बैठ गया जी Q बैठा गया clear है आगे बरते हैं S was sitting in row 2 and opposite to R S और R यह दोनों एक दूसरे के opposite में बैठा हुए है यह बात कह रहा है T was to the immediate left of P and opposite to U T जो है ना P के immediate left पर बैठा है और किसके opposite में है जी U के opposite में तो एक छी देखिए कि row first में कौन कौन बैठ बैठा गया Q बैठा गया वी बैठ गया how about e Our second में कौन में बैठी बैठ गया और ट सेकेंड में कौन कौन में एक बैठ गया हो सकता है कि ऐक पॉसिबिलिट में वकी के हैं एक इमेडियाट ऻिफ्ट में बैठ सकता है इतनी सारी possibilities, दो possibilities के साथ हम data first को solve करने कोशिस कर रहे हैं, तो हमारे पास exact answer नहीं निकल पाएगा, कि Q के immediate lift में कौन बेक्ती बैठा है, ठीके, अगर हमारे पास ये conditions fulfill करता है, तो of course Q के immediate lift में कोई बेक्ती बैठा है, अगर ये conditions ना होकर के V के immediate right में कोई बेक्ती बैठा है, तो of course ये data हमाज sufficient करेगा, तो exact हम clarify नहीं कर पा रहे हैं, बादा नहीं सकते हैं कि कौन बेक्ती Q के immediate lift में बैठेगा, लेकिन इतना हम कह सकते हैं कि row 2 में A, P, T और W बैठेगा, row first में Q, V, R, U बैठेगा, तो पहला जो data है ना, वो हमारे answer के लिए sufficient नहीं है, अब दूसरी data को solve करते हैं, दूसरा data क्या बोला है, second data बोला कि you was seated opposite to the persons who was second to the left of S, S के second left में जो भी बैठेगा, उसके सामने कौन बैठेगा जी, you बैठेगा, W was seated at the right end of the row, right end of the row का बना, W यहाँ बैठेगा, तो ठीक है, यहाँ पर exit हो गया, exit यहाँ पर, exit यहाँ पर, exit यहाँ पर, तीन और चार उपर में हो गया, पुरे चार उपर, चार नीचे हो गया, अब क्या बोला कि Ace was seated second to the right of T, एस जो है रहा, T के second right में, तो T यहाँ पर हो गया, इसके second right में Ace हो गया, row 2 की बात कर रहा, यह row 2 की बात कर रहा, यह row 1 की बात कर रहा, row 1 facing north, row 2 facing south, आगे बोला कि R was to the immediate left of V, भी जहाँ बैठेगा, उसके immediate right में कौन बैठेगा जी, sorry, immediate left में कौन बैठेगा जी, R बैठेगा, अब हमको बताइए कि R और V, यहाँ भी बैठ सकता है, या R और V, यहाँ भी बैठ सकता है, तो हमारे पास दो possibility बने R और V के लिए, हम sure नहीं हो पा रहे हैं कि R और V कहाँ बैठेगा, तो second data जो है न, वो भी हमारे answer के लिए sufficient नहीं है, clear है, अब हम इन दोनों को मिला करके solve करते हैं, दोनों को मिला करके solve करने पे क्या होगा, second में बोला था कि W जो है किसी पंक्ती के अंतिम छोर में बैठा हुआ है, S जो है न, वह T के second right में बैठा है, ये भी बोला था, और एक line और बोला था कि S के second lift बैठा बेक्ती U के सामने है, ये तो second data में था, first को इसमें add करते हैं, तो add करने पे क्या दिया था कि S के opposite में R है, तो of course R यहाँ पे हो गया, अब एक second में लाइन दिया था कि R जो है न, वह B के immediate lift में है, तो B यहाँ बैठा गया, और एक line दिया था first में, कि V के second lift में Q बैठा है, तो Q हमारा यहाँ बैठा गया, और एक line दिया था first वाल डटा में कि P के immediate lift में T बैठा है, तो ये हमारा दोनों data को मिलाने के बाद हमा आइंसर निकला, तो इस questions का answer जो होगा न, वो E होगा, क्यों, क्योंकि दोनों data की अवसकता पड़ी हमें, इस questions के final conclusion में पहुंचने के लिए, तो दोनों data, both data are sufficient for these questions, उम्मीद करते हैं, आज आपको आज की classes अच्छी लगी होगी, तो अच्छी लगी तो share करे, like करे, धन्यवाद